हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप सभी आप सभी को मेरा यूटूब चैनल में स्वागत है तो इधर में बनार्यू सुभा का नास्ता तो नास्ते में आज बनार्यू परोठा और पालक साग का पालक साग बनाई थी में हम लोग पालक साग जादतर ना कट करके ही यानि कि छोटे-छोटे टुकरों में कट करके बनाते हैं टामाटा वगरा सब कुछ एट करके बनाते हैं वो पीस के नहीं बनाते हैं पीसा हुआ हमें उत्रा पसंद नहीं है तो चलिए तो मैं नास्ता बना लेती हूँ फिर मिल अच्छा कोई तो खा लेगा सो गैस बक्रा लोग के लिए रोटी बना दिया हैं अभी मैं चोटे-चोटे टुकरा कर रही है और अभी मैं खिलाऊंगी बक्रा लोग को रोटी और उन लोगों को भी रोटी पसंद है, आप लोग देख सकते हो किस तरह कैसे, मतलब कि उन लोग खा रहे हैं, उन लोग भी बहुत मज़े से खाते हैं, रोटी वगरा, चावल वगरा, अच्छे से खा लेते हैं, जो बच जाता है न, तो वो हम लोग बक्रा लोग को दे देत सकते हो, यह डोर्मेट बहारी रखते हैं तो इसी वज़े से काफी जाता गंदा हो गया है, दूर्मिटी के कारण, और यह डोर्मेट बहुत ही अच्छा है, मैं 100 रुपे में खरीदी थी, लेकिन इस डोर्मेट का 3-4 साल हो गया है, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं हुआ ह खराब नहीं हुआ है, लेकिन अभी तक जैसा था, विससे ही है, सिर्फ कलर चला गया है, खराब गंदा अधिकता है अभी देखने में, लेकिन जिसे के फट जाता है, कुछ खराब हो जाता है, विससे नहीं हुआ है, तो 100 रुपे में काफी ज़्यादा अच्छा है यह डो पूर्मेट नॉम मे ऐसे ही धोई हों आजिवर पानी से धोई होऊ सर्फn से धोई होँ तो चलिए मैं शुखा लेती होँ फिर मिलती हो तुम Chaos 라ifies और हमारे arrived इस घर में खाना बमेद लगो ख़ता है न मि यह से घर मेदस घर अब स्था है configurable liberated बाघ साफ करोंगे और इधर ना बकेट था बकेट को भी इसे ही पानी से में पखाल के यानि कि दोके रख दूंगी और बाहर कर काम हो गया है नास्ता बगिरा हो गया है अभी किच्छन को साफ करूंगी इस इधर में मेरा बेटा के लिए नास्ता परुस्टी में, हम लोगों ने नास्ता कर लिया है मेरा बेटाने नहीं किया था, तो उसके बाद उसे मैं रोटी, यानि कि परोठा दे देती हूँ, फिर उसके बाद मैं अपना काम करूँगी मेरे बेटा को नास्ता दे दी हूं और अभी मेना इधर काटोरा में जो खुर्मा बोलते हैं मैरे बेटा को दे रही हूं उसे नास्ता दे दी हूं वह नास्ता कर भी लिया है तो उसके बात फिर में थोड़ी दिर की बात आप लोग से मिल रही हूं तो उसको खिरकी से ही मैं खुर्मा दे रही हूँ तो चलिए अभी मैं अपना किचन को साफ सफाई करूंगी तो अभी मैं इधर किचन को साफ सफाई करूंगी उपर सेल्प साफ कर ली हूँ पुरा किलीन लग रहे देखने में और इधर अभी मैं लगा रही हूँ पोचा और तो गैस आप लोगा जवाब मिल गया होगा. साथ में शेयर करती हूं तो आज संडे है तो संडे मॉर्णिंग व्लॉग आप सभी लोग को कैसा लगा जरू बताइएगा कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करके तो चलिए मैं मिलते हूं आप सभी लोग से थोरे दिल में हेलो फ्रेंड ब्लॉग को यहें पर एन करती हूं व्लॉग पसान आता है तो प्लीज गाइस लाइक जरूर कीजिएगा और जो मेरे चैनल पर नई हूं प्लीज मारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो चलिए मैं मिलती हूं नेक्स ब्लोग में तक तके लिए अ